नमस्कार दोस्तों, wealth sky के एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और इस वीडियो में हम बात करेंगे निफ्टी एंड बैंक निफ्टी के बारे में। दोनों के चार्ट को अंडरस्टैंड करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे ये जो तीन दिन से कंसोलिडेशन चल रहा है तो ये इस कंसोलिडेशन का ब्रेकआउट आएगा या फिर ब्रेकडाउन आएगा, इस चीज़ को हम समझने की कोशिश करेंगे। बट सबसे पहले बात करते हैं मार्केट एट एलेवन के वीडियो की। मार्केट एट इलेवन के वीडियो में मैंने आपको क्लियरली कुछ पॉइंट बताए थे कि मार्केट अगर अठारह हज़ार दो सौ यानी कल के हाई के ऊपर निकलता है तो यहाँ से एक चांस बन सकते हैं कि ये ऊपर की तरफ मूव कर सकता है। बट इसने हाई तो निकाला, फिर दोबारा से ये साइडवेज चला गया, उसके बाद एक सेलिंग प्रेशर आया और फिर मार्केट रिकवर होकर डे हाई पे जाके बंद हुआ है। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं मार्केट अभी भी स्टिल यहाँ पे जो एक पर्टिकुलर जोन है, मतलब जहाँ से पूरा price action चेंज हो सकता है, उसमें ये एक अभी भी स्टिल टाइम पास करने की कोशिश कर रहा है, ठीक है ना। वहीं अगर बैंक निफ्टी की बात करें तो बैंक निफ्टी भी सेम एज इट इज़ यहाँ पे इसी तरीके से फॉलोअप कर रहा है, क्योंकि जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो एक बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है जहाँ पे पूरा price action चेंज होता हुआ दिखाई दे सकता है, ठीक है। उसकी अगर हम बात करें तो जाहिर सी बात है अगर बैंक निफ्टी के लिए वो प्राइस देखें हम तो वो इम्पोर्टेंट प्राइस क्या रहेगा उसको हम अंडरस्टैंड करते हैं, तो वो है आपका फोर्टी थ्री सिक्स हंड्रेड का। जाहिर सी बात है फोर्टी थ्री फाइव हंड्रेड एक राउंड फिगर है, इसके ऊपर क्लोज देगा तो जाहिर सी बात है तीन सौ से चार सौ पॉइंट का अपसाइड का मूव ओपन होगा। बट जहाँ से पूरा price action चेंज होगा वो आपका जो लेवल है वो आपका है ये, ठीक है ना, ये पूरा, क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है कि इस लेवल पे आपका क्या है जो price action है वो चेंज होता हुआ दिखाई दे रहा है आपको, क्योंकि ये आपकी रिकवरी हुई, ये आपका एक यहाँ पे रिट्रेसमेंट हुआ, उसके बाद ये एक ब्रेकआउट देगा इस लेवल के ऊपर, तो यहाँ पे एक price action चेंज हो सकता है। बट मार्केट कहीं ना कहीं इस price action को चेंज करने की, मतलब बेसिकली शॉर्ट सेलर नहीं चाह रहे कि ये price action चेंज हो, क्योंकि इसके बाद क्या है, या तो ये डबल टॉप यानी इस तरीके का ये एम पैटर्न बना के नीचे आ सकता है, या फिर हो सकता है ये ब्रेकआउट दे दे। अब दोनों कंडीशंस में क्या होगा कि कल की ट्रेडिंग सेशन बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि आज ग्लोबल मार्केट यानी ग्लोबल फ्यूचर्स काफ़ी अच्छा पॉजिटिव ट्रेड कर रहे हैं। तो कल अगर ये गैप अप खुल के सेलिंग के लिए नीचे आया तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि ये एम पैटर्न ही बनाने की चांसेस ज़्यादा रहेंगे, और अगर ये ऊपर की तरफ मूव कर गया तो जाहिर सी बात है ये ब्रेकआउट माना जा सकता है। बट वो किस तरीके से होगा, कौन से इंपॉर्टेंट लेवल होंगे, उनको हमें समझना है। तो सबसे पहले हम चलते हैं ऑप्शन चेन डाटा पे। अगर यहाँ पे देखा जाए तो मॉर्निंग में काफ़ी अच्छा ओपन इंटरेस्ट अठारह दो सौ की पुट पे बढ़ के आया था, बट जैसी सेलिंग आई वो ओपन इंटरेस्ट काफ़ी तेज़ी से घटा। अठारह दो सौ की पुट देख सकते हो आप, नाइन्टी सेवन लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है। कॉल साइड पे स्टिल आपको वन करोड़ का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। अठारह तीन सौ की कॉल पे सेवेंटी फोर लाख का ओपन इंटरेस्ट है, अठारह तीन सौ के पुट पे सिर्फ बीस लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। नीचे बढ़ते हैं तो अठारह हज़ार सौ की कॉल पे सिर्फ चौदह लाख का ओपन इंटरेस्ट है, पुट पे कितना है पैंसठ लाख का ओपन इंटरेस्ट। इसका मतलब क्या है, अठारह हज़ार पचास आपके लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट नीचे बना हुआ है।
इवन नीचे जो बिकॉज मार्केट रेंज बाउंड है तो मल्टीपल सपोर्ट्स हैं, उनको हम चार्ट पे अंडरस्टैंड करते हैं। अब देखो यहाँ पे ये चार्ट है, ठीक है। अब यहाँ पे 15 मिनट का टाइम फ्रेम मैंने लगा दिया है। अब आप एक एक्स, ये इस लाइन पे आपको सबसे ज़्यादा फोकस रखना है क्योंकि ये लाइन कंटिन्यूसली मार्केट होल्ड कर रहा है, ठीक है। समझ में आ गया आपको? ये ट्रेंड लाइन मोस्ट इंपॉर्टेंट है और ऊपर की तरफ जो ये रेजिस्टेंस फेस कर रहा है तो जाहिर सी बात है ऊपर के लिए ये इंपॉर्टेंट लेवल हो सकता है। अब कहीं ना कहीं ये रेंज जो है वो नैरो होती जा रही है, तो अब इसको या तो ब्रेकआउट देना है या फिर ब्रेकडाउन देना है। और अगर ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन देगा तो जाहिर सी बात है 100 से 150 पॉइंट का मूवमेंट यहाँ पे आना चाहिए। तो कल के लिए हमारे पास क्या व्यू रहना चाहिए? देखो सिंपल सी चीज़ है, कल के लिए भी हम अपना पॉजिटिव साइड का ही व्यू रखेंगे क्योंकि अभी भी मार्केट क्या है पॉजिटिव साइड पे ज़्यादा रिएक्ट कर रहा है। इंटरडे में सेलिंग आती है लेकिन वो बाइंग में कन्वर्ट हो जाती है। अगर मार्केट सपोज करो इसी रेंज के अंदर खुलता है, ठीक है, इसी रेंज के अंदर खुलता है और अपने 18,250 को क्रॉस करता है तो हम एक बार यहाँ पे बाय करके काम करने की कोशिश करेंगे। टारगेट हमारा 18,300 और 330 का होगा। पहला टारगेट हमारा 18,300 का ही होगा, ठीक है। ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए। अब ये रेजिस्टेंस लेवल है तो यहाँ पे भी आपको थोड़ा सा अलर्ट रहना है। अगर ये फ्लो में निकलता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर ये यहाँ पे हॉल्ट कर जाता है तो फिर हम यहाँ पे कोई बाइंग नहीं करेंगे, लेट देम वेट करेंगे मार्केट को इस लेवल को क्रॉस करने के लिए। या फिर आप एक्सपेक्ट करिए कि मार्केट इसी रेंज के अंदर खुलता है और फिर ये ऊपर की तरफ ब्रेकआउट देता है तो 18,265 के ऊपर सस्टेन करेगा तो हम यहाँ पे बाय करेंगे। स्टॉप लॉस जो होगा वो हमारा छोटा सा होगा जो कि 18,230 का होना चाहिए, या फिर आप ये हाई का सॉरी 240 का हमारा स्टॉप लॉस होगा, छोटा ही स्टॉप लॉस लेके हम काम करेंगे। जैसे कि आज, आज के केस में था, यहाँ पे हमें ब्रेकआउट मिला, जाहिर सी बात है ये हमारा ब्रेकआउट लेवल हो गया। अब मार्केट ऊपर यहाँ पे सस्टेन करने लग गया, सस्टेन करने लग गया तो ये हमारा स्टॉप लॉस हो गया। अगर इसको ऊपर जाना होता तो ये यहीं से चला जाता, नीचे आया तो हमारा छोटा सा स्टॉप लॉस यहाँ पे गया, कोई दिक्कत की बात नहीं है। सेम चीज़ हम यहाँ पे करेंगे, अगर ये 18,250 के ऊपर निकलता है यानी आज के हाई के ऊपर निकलता है तो हम यहाँ पे बाय करेंगे। सेम स्टॉप लॉस हम आज भी लगा सकते हैं 18,220 का, या फिर हम 18,240 का छोटा सा स्टॉप लॉस लगा के काम कर सकते हैं। और ये अगर इसको फ्लो में चला गया तो अच्छी बात है, नहीं चला गया तो हमारा छोटा सा स्टॉप लॉस ट्रिगर होगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। बट अभी आपको फोकस इसी ट्रायंगल पैटर्न पे करना है जो ये बना हुआ है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं आपको अब ये हो सकता है कल वेनसडे का ट्रेडिंग सेशन है, मार्केट के लिए काफ़ी अच्छा रहता है क्योंकि दो दिन से हम कंसोलिडेशन ही देख रहे हैं, तो कल का ट्रेडिंग सेशन आपको एक अच्छा मूवमेंट मिल सकता है, either up side either down side. बहुत बड़ा गैप अप खुलेगा, यानी इस ट्रायंगल के पैटर्न के बाहर खुलता है, बहुत बड़ा गैप अप खुलता है तो हम यहाँ पे कुछ नहीं करेंगे।
वेट करेंगे price action बनने का। सिर्फ हमारा जो ट्रेड प्लान होना चाहिए वो इस चैनल के अंदर ही होना चाहिए, यानी इस चैनल के अंदर मार्केट खुल के जिस साइड मूव करेगा, ऊपर की साइड या नीचे की साइड, उस साइड हम ट्रेड करने की कोशिश करेंगे। ये व्यू हमारा बना हुआ है। इस चैनल के बाहर किधर भी खुलता है तो हम price action का वेट करेंगे। ठीक है, इतना आपको समझ में आ गया। बैंक निफ्टी में चलते हैं तो बैंक निफ्टी में देखते हैं यहाँ पे। तो बैंक निफ्टी के लिए भी same as it is 15 minute का टाइम फ्रेम लगा रखा है मैंने यहाँ पे, और यहाँ पे भी एग्जैक्टली सेम trend लाइन है। अगर आप थोड़ा सा फोकस करोगे, ठीक है, चाहो तो इसको आप थोड़ा सा और नीचे कर सकते हो, आज के लो के पास ला सकते हो। ठीक है, अब आप देख सकते हो इसके में भी ये एक परफेक्ट ट्रायंगल यहाँ पे भी बना हुआ है और यहाँ पे भी बना हुआ है। तो it's mean कि कहीं ना कहीं अब ये ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन देने की कोशिश कर सकता है। अब जाहिर सी बात है, ब्रेकआउट का मतलब क्या होता है कि अपने प्रीवियस डे के हाई के ऊपर ट्रेड करे। अब ये इसके लिए एक रेजिस्टेंस पॉइंट है 43,500 का, इसके ऊपर निकलता है तो एक फास्ट मूव आपको इस हाई तक का देखने को मिल सकता है। ठीक है, वो है 43,630 का। ये जो कैंडल है 43,630 तक का आपको एक फास्ट मूव देखने को मिल सकता है। अब इसके ऊपर सस्टेन करेगा नहीं करेगा, that is the important point, क्योंकि अगर इसके ऊपर सस्टेन नहीं करेगा, ठीक है ना, इसके ऊपर सस्टेन नहीं करेगा तो दोबारा से नीचे आ सकता है। और ये trend लाइन पे आप नज़र रखो, इस trend लाइन के नीचे अगर ट्रेड करना स्टार्ट करता है तो फिर आपको थोड़ा सा लॉन्ग पोजीशन से एग्जिट कर देना चाहिए। जब तक ये trend लाइन होल्ड कर रहा है निफ्टी और बैंक निफ्टी, क्योंकि ये आपका जो पूरा करेक्शन हुआ था उसके बाद जो रिकवरी आई, यानी जो अपसाइड का trend बना है, ये उस trend को होल्ड करे हुए है। और आज भी इसने इसी लेवल के आसपास सपोर्ट लिया, कल भी इसने इसी लेवल के आसपास सपोर्ट लिया है। ठीक है, तो कहीं ना कहीं ये trend line multiple time test तो हो चुकी है, बट स्टिल अगर ये होल्ड करती है तो चांसेस बन सकते हैं कि ये ऊपर 42,800, 850 तक, 43,850 तक बैंक निफ्टी और निफ्टी अराउंड 18,450 तक जा सकता है। जो एक मूवमेंट आना चाहिए वो डेफिनेटली यहाँ पे आ सकता है। ठीक है, इतना समझ में आ गया। ग्लोबल मार्केट की सिचुएशन देख लेते हैं। करेंटली इंडेक्सेस फ्यूचर्स में जाते हैं। डाउ फ्यूचर करीब 280 पॉइंट अप है, नैस्डैक फ्यूचर करीब 121 पॉइंट अप है। यूरोपियन मार्केट आपको दिख रहा है एक से डेढ़ पर एक से डेढ़ परसेंट, दो परसेंट तक की तेज़ी पे कामकाज कर रहे हैं। तो इसका मतलब क्या है कि ग्लोबल मार्केट का जो एटमॉस्फेयर है वो थोड़ा सा पॉजिटिव है, थोड़ा सा क्या हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि अच्छा खासा पॉजिटिव है। तो हमें या तो एक बड़ी गैप अप ओपनिंग मिल सकती है, या फिर अगर ऑन स्क्रीन मार्केट चलता है तो यहाँ पे एक अच्छी अपॉर्चुनिटी आपको बाय साइड पे देखने को मिल सकती है।
सेलिंग साइड के लिए ध्यान रखिए, या तो निफ्टी अपने एक बड़े रेजिस्टेंस के पास चला जाए जो कि 18,500 है, यानी जहाँ से ये गिरा था, ठीक है, 18,475 इस लेवल के आसपास आ जाए, यहाँ से एक परफेक्टली शॉर्ट बन सकता है जो कि एक नेगेटिव साइड का ट्रेंडिंग शॉर्ट हो सकता है। बट फिलहाल मार्केट थोड़ा जिगजैग ही रहेगा क्योंकि यहाँ पे क्या है, मार्केट थोड़ा टाइम पास कर रहा है। और कल का ट्रेडिंग सेशन इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि कल वेनसडे का ट्रेडिंग सेशन है और expiry से एक दिन पहले का ट्रेडिंग सेशन है। अक्सर वेनसडे के ट्रेडिंग सेशन में एक अच्छा मूव आ जाता है, अगर नहीं आता कल भी सेम इसी तरीके का माहौल रहेगा जैसा आज रहा कल रहा, तो डेफिनेटली expiry के दिन आपको एक बड़ा मूवमेंट देखने को मिल सकता है। ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए, ठीक है। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।